उम्र का वो दौर जिले समय बिताना मुश्किल हो जाता है। ऑफिस में बीता हर लम्हा हर पल याद आता है। जिंदगी में खुशियां ना जाने कहाँ खो जाती है। अकेलापन, तनाव, चिंता से दोस्ती हो जाती है। उम्र का वो दौर जहाँ सब कुछ बदल जाता है।
आफ्टर रिटायरमेंट साइकोलॉजिकल प्रॉब्लम। आज की इस वीडियो में जानते हैं कि Old age या आफ्टर रिटायरमेंट बहुत सारी मनोवैज्ञानिक समस्याएं आती हैं, वो कौन सी समस्याएं हैं और उनका समाधान क्या है, आज की इस वीडियो में जान लेते हैं। अब देखिए कि जो सर्विस करते हैं, एक उम्र के बाद उन्हें रिटायर होना पड़ता है। जब वो रिटायर हो जाते हैं तो उनके जीवन में खालीपन आ जाता है, उनका मन घर में लगता नहीं है, बच्चों से वो पूरा टाइम ले नहीं पाते हैं, बच्चों के साथ कई बार मैचअप हो नहीं पाता है, जो उनका सर्कल बना होता है दोस्तों के साथ ऑफिस में वो एकदम से छूट जाता है, तो उनके जीवन में खालीपन आ जाता है, उनको बस अकेलापन महसूस महसूस होता है, चाहे वो मैरिड ही क्यों ना हो। तो इस अकेलापन की समस्या से आज बहुत सारे Old age पर्सन जूझ रहे हैं, लेकिन जूझने की ज़रूरत नहीं है, खुशखबरी है। खुशखबरी इसी वीडियो में मैं बताऊंगा। तो अब देखिए कि जिन लोगों को भी लगता है कि जीवन में कोई रस रहा नहीं है, रिटायरमेंट के बाद या Old age में लगता है कि अब खालीपन है, कहाँ जाएं, किधर जाएं, घर में मन लगता नहीं है, दोस्त उतने हैं नहीं, उनके पास जा नहीं सकते, घर में कमरे में सारा दिन बैठे रहते हैं, मन लगता नहीं है, बच्चे स्कूल चले जाते हैं, बेटे या बहुएं अपने काम में लगे रहते हैं, बस अकेलापन सा खाए जा रहा है। कमरा है, कमरे की दीवारें हैं, बाहर जाने में दिक्कतें आ रही हैं, बाहर जा नहीं सकते हैं, कुछ दिन चले जाते हैं, वहाँ भी मन नहीं लगता है। तो इस तरह की साइकोलॉजिकल समस्याओं से निपटने के लिए आज एक खुशखबरी है। अगर ये खालीपन बार बार मन में आता रहे तो इस वजह से साइकोलॉजिकल और शारीरिक प्रॉब्लम आ जाती है। साइकोलॉजिकल कौन कौन सी प्रॉब्लम आती है? इस स्ट्रेस और Anxiety की वजह से धीरे धीरे Depression में आ जाते हैं बहुत सारे रिटायर्ड पर्सन और बहुत सारे अन्य मानसिक परेशानियों से घिर जाते हैं, जिसमें बहुत सारे साइकोसोमेटिक डिसऑर्डर हैं, अन्य बहुत सारे Anxiety रिलेटेड डिसऑर्डर हैं, मूड डिसऑर्डर हैं। उन परेशानियों का उनको सामना करना पड़ता है और शारीरिक समस्याओं का भी सामना करना पड़ता है, क्योंकि जैसे जैसे उम्र बढ़ती जाती है इम्यून सिस्टम भी कमज़ोर पड़ने लग जाता है। लेकिन क्या किया जा सकता है इन समस्याओं से बाहर आने के लिए? इसके लिए Psycho Guru टीम ने सेवाएं शुरू की है Old age पर्सन के लिए, रिटायरमेंट पर्सन के लिए। वो सेवाएं हैं कि आपको ये Anupam Paradise दिखाई दे रहा है, इसमें आप आ सकते हैं, जहां पर स्पिरिचुअल हीलिंग, साइकोथेरेपी के अलग अलग कोर्सेज होते हैं। इसके साथ साथ हमारे अन्य स्थानों पर भी सेंटर हैं, हिमाचल में अन्य स्थानों पर भी आप हमारे साथ जा सकते हैं। अगर आपको Old age के बाद या रिटायरमेंट के बाद किसी भी प्रकार की अकेलेपन की, Depression की या अन्य psychological problems आ रही है तो आप हमारे साथ जुड़ सकते हैं, हमारे साथ एंजॉय कर सकते हैं। यहाँ पर आपको एक पूरा सपोर्ट ग्रुप मिलेगा। इसमें हर उम्र वर्ग के इंसान आपका मनोबल बढ़ाएंगे और जीवन के प्रति एक नई राह दिखाएंगे, क्योंकि Old age पर्सन को लगता है कि अब जीने का कुछ बचा नहीं है, बस बहुत खा लिया, कमा लिया, फिर भी कुछ नहीं हाथ आया, खालीपन। जैसे एक पंजाबी गीत है ना, मेरी ज़िंदगी है हुण खाली ठूठा। मतलब ज़िंदगी में सब कुछ करने के बाद भी, रुपया पैसा सब कुछ आ जाने के बाद भी खालीपन हाथ लगता है। तो इस खालीपन को आनंद से भरने के लिए स्पिरिचुअलिज्म की बहुत ज़रूरत पड़ती है। तो डॉक्टर प्रवीण जी स्पिरिचुअलिज्म के बेहतरीन कंसल्टेंट है। वो जीवन का मकसद भी बताएंगे और जीवन का वास्तविक वास्तविक अर्थ क्या है और कैसे खालीपन को आनंद में बदला जा सकता है, इससे रिलेटेड वो स्पिरिचुअल हीलिंग और काउंसलिंग करते रहते हैं। अगर ये बात समझ में आ गई होगी, क्योंकि Old age पर्सन बहुत इंटेलिजेंट होते हैं, समझदार होते हैं, और इस मेरी छोटी सी बात को तो वो बड़ी आसानी से समझ गए होंगे और नंबर ढूंढ रहे होंगे कि Psycho Guru टीम का नंबर मिल जाए। तो बल्ले बल्ले अगर नहीं समझ में आई तो वीडियो दोबारा देख लीजिए, थल्ले थल्ले की ज़रूरत ही नहीं है। फिर भी थल्ले थल्ले को बल्ले बल्ले में बदलने के लिए आप ऑनलाइन ऑफलाइन Psycho Guru टीम से बात कर सकते हैं। आप Rajenderjodhpuriya dot com website पर रिटर्न में टिप्स पढ़ते हैं, इसके लिए मैं आपका आभारी हूँ।